Hello students, welcome to Study Master. I am gs rai. और स्टूडेंट्स, आप लोगों में से काफी बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि सर आपका कंटेंट बहुत अच्छा है, हमें मतलब बहुत पसंद आ रहा है और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे भी जाएंगे, लेकिन सर हमें क्वेश्चन याद नहीं रह पा रहे, हम रिवीजन नहीं कर पा रहे, तो रिवीजन का कोई तरीका बता दीजिए, रिवीजन कैसे करें। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि वीडियो बना दूं कि रिवीजन कैसे करें, तो वो मैं एक वीडियो आप लोगों के लिए बना दूंगा कि इन करंट अफेयर की रिवीजन कैसे कर सकते हैं। या फिर एक और तरीका है, आप लोगों को मैं बता देता हूं। देखो स्टूडेंट्स, दो तरह से रिवीजन हो सकती है, दो भी क्या तीन तरह से रिवीजन हो सकती है। पहला, आप लोगों ने वीडियो देखा है, अगर आप साथ साथ में चीजें नोट डाउन कर रहे हैं, अगर मैंने जैसे बताता हूं कि इस क्वेश्चन का आंसर ये है, कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी। मैंने स्टार्टिंग में आपको कहा था कि जब वीडियो लेक्चर देखते हो तो पेन और नोटबुक, पेन नोटबुक या फिर एक ए फोर साइज शीट वो लेकर बैठिए, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ वो आप लोग जो है नोट डाउन कर सकते हैं। अगर आपने साथ साथ चीजें नोट की हैं तो बिल्कुल आसान है रिवीजन करना, सिर्फ अपने जो notes को है रिवाइज कर लो, कुछ भी इधर उधर से देखने की आपको जरूरत नहीं है। ये तो है पहला तरीका। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका ये है कि एक बार आपने वीडियोस देख ली हैं, आपने नोट डाउन कुछ नहीं किया है, दूसरी बार उन वीडियोस को चलाओ, प्लेलिस्ट ओपन कर लो। प्लेलिस्ट ओपन करने के बाद आप लोग वीडियो को थोड़ी सी स्पीड बढ़ा लो। पहले आपने नॉर्मल स्पीड पे देखी थी, अब स्पीड बढ़ा लो, या 2.5 कर लो, या मतलब कि डेढ़ गुना कर लो स्पीड को, मतलब स्पीड को बढ़ा के आप लोग जो है देख सकते हैं। स्पीड बढ़ा के आपको जल्दी से थोड़ी सी कवरेज हो जाएगी। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो क्वेश्चन याद है वो तो ठीक है, जो क्वेश्चन याद नहीं है उनको नोट कर लो। ये दूसरा तरीका। तीसरा तरीका क्या है स्टूडेंट्स, जो क्वेश्चन, जो, जो ये जो pdf है जो यहाँ पर यूज की जा रही है pdfs, आप इन pdfs को परचेज कर सकते हो, लेकिन ये पेड है, इसमें आपको जो है फीस पे करनी पड़ेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां पे आप लोग जो है फीस पे करके इसकी pdf ले सकते हैं। आपको सारी pdf एक साथ मिल जाएंगी, जितने भी लेक्चर्स हो चुके हैं या फिर जो आने वाले लेक्चर्स हैं उन सभी की pdf एक साथ आपको मिल जाएगी। उसके बाद आप चाहो तो लेक्चर देख सकते हो, ना चाहो तो आपको लेक्चर देखने की जरूरत भी नहीं है। तो वो pdf आप लोग एक साथ ले सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन पेमेंट करके, डायरेक्ट पेमेंट करके डायरेक्ट डाउनलोड करनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां पे जाके क्लिक करो, बाय pdf का ऑप्शन आएगा वहां पे, तो वहां से जाके आप pdf बाय कर सकते हैं। अगर वहां से बाय नहीं करना चाहते तो WhatsApp पे मैसेज कर दो कि सर मैं pdf परचेज करना चाहता हूं करंट अफेयर की या करना चाहती हूं, तो आप लोगों को लिंक आ जाएगा, वहां से पेमेंट कर सकते हो, या डायरेक्ट गूगल पे, फोन पे भी आप लोग जो है कर सकते हैं, फिर भी आपको डायरेक्ट जो है सेंड कर दी जाएंगे। चैनल पर फर्स्ट है, चैनल, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकन जरूर दबा लेना। तो इस तरह से आप लोग जो इनकी करंट अफेयर की रिवीजन जरूर कर सकते हो। आपको पता है एग्जाम में आपके जो है 5 से लेकर 25 क्वेश्चन तक करंट अफेयर के देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि बड़ी वास्ट चीज होती है। जैसे मैं आपको बताता रहता हूँ कि करंट अफेयर से संबंधित क्वेश्चन होता है, लेकिन होता वो जीके से संबंधित है। आपको पता नहीं चलता कि मैंने इसको करंट में पढ़ना है या फिर ये मेरी स्टैटिक्स बुक्स के अंदर है, तो वो सारी चीजें आपको यहाँ पर कवर करवाई जाती हैं। तो जो बच्चे जुड़े हुए हैं उनको पता है कि उसको कितना फायदा हो रहा है। और आप वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो। फर्स्ट टाइम आए हो तो एक बार वीडियो को देख लो, उसके बाद देख लेना कि लाइक करनी है या नहीं करनी, वो आपकी मर्जी, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Which country has announced that it is unable to repay its entire foreign debt of 51 billion dollar? तो किस देश ने घोषणा किया कि इक्यावन अरब डॉलर के अपने पूरे विदेशी कर्ज को चुकाने में वह असमर्थ है? तो कौन सा कंट्री है ऐसा? श्रीलंका।
आपने न्यूज में सुना होगा श्रीलंका बहुत बुरा हाल हो गया वहां पर, पेट्रोल चार सौ रुपये लीटर पहुंच चुका है वहां पर। तो आपने न्यूज देखते ही होगे, आपको सब पता ही होगा। Which country has suspended agriculture imports from India? तो किस देश ने भारत से कृषि आयात को सस्पेंड कर दिया है, निलंबित कर दिया है? ऐसे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं जो एग्रीकल्चर से संबंधित रहते हैं। किस देश ने किया है? इंडोनेशिया से। इंडोनेशिया ने अब हमारे से एग्रीकल्चर इंपोर्ट लेने से मना कर दिया है। Which state will host the highest Indian national flag at the INA campus? तो कौन से राज्य ने आईएनए परिसर में सर्वोच्च भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की मेजबानी की है या फिर करेगा? Manipur. EPCG scheme is associated with which union ministry? तो जो ईपीसीजी स्कीम है ये किस यूनियन मिनिस्ट्री के साथ संबंधित है? पहले तो ईपीसीजी पता होना चाहिए क्या है। Export promotion capital goods scheme, export and promotion capital goods, ये स्कीम है। अब ये जो है किस मंत्रालय से संबंधित है? तो ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, क्योंकि आपको पता है इसमें एक्सपोर्ट हो रहा है, गुड्स के बारे में बात हो रही है, कैपिटल गुड्स के बारे में बात हो रही है, प्रमोशन के बारे में, तो ये ministry of ministry of commerce ministry या मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स। तो अब ये बता दीजिए कि इसका मिनिस्टर कौन है। मैंने आपको बताया हुआ, मैंने आपको वीडियोस बताई हुई हैं। तो इसका मिनिस्टर कौन है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स किसके अंडर आती है? ये मंत्रालय किसके अधीन है? ये किस मंत्री के अधीन है? Which payment platform partner with Extreme nine to enable faster payment? तो कौन सा भुगतान प्लेटफॉर्म तेजी से भुगतान सक्षम करने के लिए एक्सट्रीम नाइन के साथ साझेदारी करता है? तो फोन पे ने की है साझेदारी। Kerala defeated the Indian Railway to lift the women's title at 70th Senior National Volleyball Championship 2021-22. Where was the final event held? तो ये तो समझ आ गया कि केरल ने भारतीय रेलवे को हराकर सत्रहवीं सीनियर नेशनल वॉलीबॉल चैंपियनशिप 21-22 का महिला खिताब अपने नाम कर लिया है। अंतिम कार्यक्रम कहाँ आयोजित किया गया था? अब ये पूछा गया कि अंतिम कार्यक्रम जो है लास्ट मैच था कहाँ खेला गया था? बीजू पटनायक इन, इंडोर स्टेडियम। ये इंदौर नहीं है, इंडोर स्टेडियम है, ठीक है, बीजू पटनायक इंडोर स्टेडियम। अब ये है कहां पर स्टेडियम? तो ये स्टेडियम है उड़ीसा के अंदर। कहां पर है? उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और ये हमारी वेबसाइट है www.studymasterofficial.com। आप गूगल पर study master ऑफिशियल सर्च करेंगे, पहला पेज जो है वो हमारी वेबसाइट का आएगा। वहां पर जाकर आप लोग काफी चीजें जो है फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। आप लोग एक बार वेबसाइट जरूर विजिट कर लेना, आपको काफी चीजें जो है हेल्प मिल जाएगी वहां से। हैंड रिटन notes भी वहां पर जो है फ्री ऑफ कॉस्ट है अपलोड किए गए, तो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। Which union ministry institution organized global summit on reimagining museum in India? तो किस केंद्रीय मंत्रालय या संस्थान ने भारत में संग्रहालयों की पुनर्कल्पना पर वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया है? किस मंत्रालय ने किया है? संस्कृति मंत्रालय ने। किस मंत्रालय ने? Ministry of culture. India's GDP is likely to grow by how much percent in third quarter of financial year twenty thousand twenty twenty two two thousand twenty two as per SBI? तो भाई एसबीआई ने अपनी यहाँ पर जीडीपी की जो है ग्रोथ रेट बताई है, तो एसबीआई ने कितनी ग्रोथ रेट की संभावना बताई है? 5.8% की, 5.8%। How many teams will compete in the league stage of Ranji Trophy 2022? तो जो रणजी ट्रॉफी 2022 के लीग चरण में कितनी टीम में प्रतिस्पर्धा करेंगी, आपस में कंपटीशन करेंगी? वहां पर टोटल 38 टीम है। कितनी है? 38। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Twitter Inc has partnered with which company to improve the support for its tips feature in India? तो ट्विटर इंक ने भारत में अपने टिप्स फीचर के समर्थन को बेहतर बनाने के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? किसके साथ की है? पेटीएम के साथ। और इसके अलावा हमारे पास ये question bank, test series, short notes, तो आप लोग अगर कोई क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं, नहीं तो फिर कोई बात नहीं, पढ़ते रहिए, चीजें याद करते रहिए। What is what is the theme of World Sleep Day in 2022? आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, जब आपको नीड हो तभी आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं। What is the theme of the World Sleep Day in 2022? तो 2022 में विश्व नींद दिवस का विषय क्या था? इसका आंसर देने से पहले एक चीज आप लोगों को क्लियर कर दूं। काफी स्टूडेंट्स हैं, फोन करते हैं, मैसेज करते हैं कि सर ना ही तो जिंदगी में नींद पूरी हो पा रही है, ना ही पूरे हो पा रहे हैं हमारे सपने। मतलब आप लोगों का एक ड्रीम होता है कि हमें एक जॉब मिले, कहीं ना कहीं सरकारों की नाकामयाबी की वजह से सफर कौन कर रहा है? स्टूडेंट्स। मतलब पेपर लिया, पेपर लीक हो गया, पेपर लिया, पेपर में धांधली हो गई। मतलब बच्चे क्या करते हैं कि ठीक है इस बार नहीं हुआ तो अगली बार मैं पूरी कोशिश करूंगा, पूरी मेहनत करूंगा। बच्चा अपना 101% देता है वहां पर एग्जाम के अंदर, लेकिन अगर आपकी गलती नहीं है तो कहीं ना कहीं सरकारें या फिर जो सिस्टम है वही करप्ट हो चुका है, तो बच्चों के साथ बहुत अन्याय हो जाता है। तो मतलब कि ऐसी चीजें हमारी कंट्री में नहीं है और भी बहुत जगह पे है, तो इसलिए यहाँ पर वर्ल्ड स्लीप डे जो है मनाया जाता है। वर्ल्ड स्लीप डे मतलब ये नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे मनाया जाता है, बहुत सारी कंट्रीज के अंदर मनाया जाता है। और स्टूडेंट लाइफ में है, स्टूडेंट फेज में है, तो खुद को थोड़ा सा खुश रखा कीजिए। <clears throat> जब तक स्टूडेंट फेज में है तभी लाइफ को आप लोग एंजॉय कर पाएंगे। इसके बाद आपको जॉब मिल जाएगी। जॉब एक बार आप जॉब के अंदर आ गए, आपको लगेगा कि हाँ जॉब करने के बाद आप लोग जो है बिल्कुल आपकी लाइफ सुकून से बीतेगी, लेकिन ऐसा नहीं है। फिर और बहुत चीजें होती हैं जॉब के साथ साथ जो मैनेजमेंट होती है वो बहुत बड़ी मतलब की चुनौती होती है स्टूडेंट्स के लिए। अभी स्टूडेंट लाइफ में जो आप कर रहे हो ना, इसको तैयारी भी करो और तैयारी के साथ साथ लाइफ को एंजॉय भी करो। कुछ स्टूडेंट सिर्फ तैयारी में लगे हुए हैं, एक साल दो साल, अगर एग्जाम क्लियर हो गया तो वेल एंड गुड है, अगर दो साल तक नहीं क्लियर हुआ तो क्या हो जाएगा? सिर्फ तैयारी चूज की थी, ना ही कोई फ्रेंड्स रहेंगे आपके, मतलब सिर्फ पेरेंट्स बचते हैं बाद में सपोर्ट करने के लिए, और सोशल लाइफ स्टूडेंट की खत्म हो जाती है। तो दोनों चीजों को आपने बैलेंस बना के चलना है, मेंटेन करके चलना है। पढ़ाई भी करो, पढ़ाई करने के टाइम पे पढ़ाई करो, अपना बाहर भी जाओ, घूमो फिरो, फ्रेंड्स हैं उनके साथ बात भी करो। ये नहीं मैं कहता कि हाँ आप लोग घंटों घंटों बातें करते रहो, नहीं, हाल चाल पूछ लो, वीक में एक बार दो बार अपने दोस्तों को फोन कर लो, मिल लो उनसे, तो थोड़ा सा खुद को बैलेंस रखो। सिर्फ और सिर्फ मतलब कि किताबों पर फोकस मत करो, ऐसा नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से क्या है, अगर सक्सेस लिमिटेड टाइम में नहीं मिलती तो फिर आप लोग क्या होता है, फेड अप हो जाते हैं, तो फिर परेशानियां बढ़ जाती हैं। कई बच्चे डिप्रेशन में चले जाते हैं, कोई कुछ कोई कुछ, मतलब कि स्टूडेंट्स को फिर परेशानियां ही रहती हैं। तो लाइफ को पहले से बैलेंस करके चलो कि हाँ अगर एक साल तक ये हो गया तो ठीक है, नहीं तो एक बैकअप प्लान रखो कि जैसे कि मैं बता देता हूँ, काफी स्टूडेंट्स uppsc की तैयारी करते हैं, तो उनके पास एक ही होता है कि या तो मैंने uppsc करना है, नहीं तो मैं स्टेट पीसीएस करूंगा। ना उनकी uppsc लेवल की तैयारी हो पाती है, ना ही उनकी स्टेट पीसीएस लेवल की तैयारी हो पाती है। छोटे एग्जाम्स हैं वो देते नहीं है कि हमें ये तो करना ही नहीं है, और चार पांच साल बाद उन्हें लगता है कि अब तो टाइम निकल चुका है, मेरे पास तो जॉब नहीं है, मेरे साथ के तो चले गए हैं और uppsc में कंपटीशन बढ़ गया है। फिर उनको जो है घबराहट होनी शुरू हो जाती है, और घबराहट में आपको पता है अक्सर गलतियां घबराहट के अंदर होती हैं। जब आदमी या जो भी है, जब इंसान घबरा जाता है तो गलतियां हो जाती हैं। तो इसलिए थोड़ा सा साथ में रखो, कोई बात नहीं, पेपर दो, कोई छोटा मोटा पेपर क्लियर करो, उसके बाद ज्वाइनिंग नहीं करनी मत करो, आपको डिपार्टमेंट से छुट्टियां मिल जाती हैं, छुट्टियां ले लो। तो लाइफ को थोड़ा सा बैलेंस रखो, और इसी चीज को ये स्लीप डे मनाया जाता है ताकि आपको अवेयरनेस रहे कि ठीक है सोना भी जरूरी है। स्टूडेंट लाइफ में छह से आठ घंटे इतनी नींद जरूरी है। अगर आप चार चार घंटे सोएंगे ना, हाँ ठीक है, एग्जाम के नजदीक जाके लास्ट सेवन डेज आप लोग जो है चार चार घंटे सो सकते हैं, तीन तीन घंटे भी बच्चे सोते हैं। काफी स्टूडेंट्स हैं मेरे साथ जो पर्सनली टच में रहते हैं कि सर मैं तीन या चार घंटे सोता हूँ एग्जाम टाइम में, बाकी मैं पढ़ता रहता हूँ। ये ठीक है, एक वीक तक दस दिन तक ये शेड्यूल बहुत अच्छा है, लेकिन इससे ज्यादा जो है आप लोग अगर ये करेंगे ना तो आप चिड़चिड़े हो जाएंगे, आपके स्वभाव में फर्क हो जाएगा, तो फिर वो मतलब कि कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में ही खराबी करेगा। तो इसमें थीम पूछा गया वर्ल्ड स्लीप डे का थीम। पहले तो आप मुझे ये बता दीजिए कि वर्ल्ड स्लीप डे मनाया किस दिन जाता है, ये क्वेश्चन आपके लिए है। और इसका थीम क्या है, quality sleep sound mind happy world. ये थीम देख लीजिए, आपको समझ आ जाएंगी चीजें कि मैंने आपको ये स्लीप डे पे इतना बड़ा भाषण क्यों दिया है। कुछ बच्चे सोचेंगे कि सर काम की बात करो ना, ये क्या आप फालतू की चीजें लेके बैठ गए, लेकिन कहीं ना कहीं ये चीजें जरूरी हैं लाइफ में। आज आप नहीं समझ पा रहे, शायद आप फर्स्ट टाइम एग्जाम में अपीयर होने जा रहे हैं, शायद आपको इतनी टेंशन नहीं है, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो चार पांच साल से तैयारी कर रहे हैं, उनको ये बहुत चीजें, उनके लिए बहुत काम की चीजें थी और उनको समझ भी आ रहा है कि ठीक है सर सही कह रहे हैं, जो हमें बता रहे हैं सर ये बहुत सही बता रहे हैं। तो क्वालिटी स्लीप छह से आठ घंटे के बीच में आपको सोना चाहिए। जनरली दस बजे आपको दस या ग्यारह बजे सो जाना चाहिए और पांच से छह बजे के बीच में आपको जो है उठ जाना चाहिए। मैक्सिमम सात बजे से पहले पहले तो उठ जाना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप लोग इससे भी लेट उठेंगे तो फिर गलत हो जाएगा, ठीक है। Quality sleep, sound mind, happy world.
ये थीम है। Name the Indian candidate who represent the country at the 2021 Miss World International Beauty Pageant. तो इस भारतीय उम्मीदवार का नाम बताइए जिसने 2021 Miss World International Beauty Pageant में देश का प्रतिनिधित्व किया है। तो मना मनासा वाराणसी, क्या नाम है? मनासा वाराणसी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Who has been ranked as the world's top most billionaire in 2022 M3M Hurun Global Rich List? भाई 2022 की जो M3M Hurun Global Rich List है उसमें दुनिया के शीर्ष अरबपति के रूप में किसे स्थान मिला है? तो भाई दुनिया का सबसे रिचेस्ट पर्सन कौन है, सबसे टॉप मोस्ट बिलियनियर कौन है? एलन मस्क। अब इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मुकेश अंबानी जो है is the only Indian feature among the top 10 in the 2022 M3M Hurun Global Rich List. What is the global rank of Mukesh Ambani? तो मुकेश अंबानी का जो है रैंक क्या है, मुकेश अंबानी का ग्लोबल लेवल पे रैंक क्या है? नाइन्थ। टॉप टेन में एक ही भारतीय है मुकेश अंबानी, और इनका रैंक क्या है? नाइन्थ। टॉप में कौन है? एलन मस्क। तो ये आप याद रख सकते हैं, सिंपल सी चीज है, बस ये याद रख लेना कि ये M three M Hurun Global Rich List है। एग्जाम में कोई और लिस्ट पूछ ले और आप जो है कंफ्यूज हो जाए, ऐसा नहीं करना। Which state has ranked first in India with the lowest maternal mortality ratio of 30 per 1 lakh live birth? तो 30 प्रति 1 लाख जीवित जन्म के न्यूनतम मातृ मृत्यु अनुपात के साथ भारत में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? मतलब एक लाख बच्चे अगर जन्म लेते हैं, जिंदा बच्चे होते हैं, तो उसमें सिर्फ 30 की ही डेथ होती है। आप देख रहे हो, मतलब सिर्फ और सिर्फ 30 बच्चों की ही डेथ हो पाती है, चाहे वो कोई भी कारण हो। तो ये सबसे कम जो है ये न्यूनतम मातृ मृत्यु अनुपात, जिसको कि लोएस्ट मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशियो कहते हैं, तो इसमें टॉप किस राज्य ने किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आप लोग इसको मेंस के अंदर भी बहुत जगह इसको मिल सकती है, मेंस में ऐसा क्वेश्चन आ भी सकता है कि इन्होंने ऐसा क्या किया है कि यहाँ पर जो है बच्चे जन्म हो, जन्म जब होता है बच्चों का तो उनकी मृत्यु नहीं हो पाती। क्या चीजें हैं जो मैं केरल से सीखनी चाहिए? उनकी हेल्थ फैसिलिटी अच्छी है, या फिर उनका कुछ डाइट प्लान ऐसा है, या फिर जब कोई प्रेग्नेंट वुमेन होती है तो उस पर वो ध्यान किस तरह से देते हैं, मतलब क्या चीजें हैं, क्या मॉडल केरल ने अपनाया है जिस वजह से सिर्फ और सिर्फ तीस बच्चों की ही मृत्यु होती है। हालांकि तीस को भी कम करने की कोशिश करेगा केरल, लेकिन इसके अलावा दूसरी जगह आपको पता है कि कितने बच्चों की ही मृत्यु हो जाती है, तो केरल से सीखना चाहिए और इसका आंसर जो है केरल है, याद रख लेना। Which company will develop electric vehicles? और एक और चीज है, अगर ये क्वेश्चन आप लोगों को मैं uppsc के लिए करवा रहा होता या अगर आपको मेंस की, मेंस के हिसाब से करवा रहा होता, चाहे वो hcs का मेंस हो, चाहे वो बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का मेंस हो, या फिर हमारे जो पेड Lectures हैं आप लोगों को पता होगा कितने बच्चे जो है हमारे किन बच्चों ने जो एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखी है, Study Master ऑफिशियल की एप्लीकेशन कितने बच्चों ने डाउनलोड कर रखी है? जो Study Master की एप्लीकेशन है study master official play store से जाके आप लोग जो डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने डाउनलोड किया तो आपको पता है कि हमारे और कौन कौन से जो है lecture series चल रही हैं।
तो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर ये क्वेश्चन इस लेवल से आपको करवा रहा था तो इसका आंसर कुछ और होता और काफी टाइम 10 से 20 मिनट सिर्फ एक ही क्वेश्चन पे लगते और आपको इस तरह से करवा दिया जाता कि कभी भी एग्जाम में ये क्वेश्चन आता ना तो आपका गलत नहीं होता, आपको इतने अच्छे तरीके से सारी चीजें समझा दी जाती। बच्चों लिखना एक सेकेंडरी काम है, सबसे पहले क्या आती है समझ, अंडरस्टैंडिंग, समझना पहला काम है। आपको अगर समझ आ गई तो लिख तो आप कभी भी सकते हो, इंग्लिश में लिख सकते हो, हिंदी में लिख सकते हो, कोई पंजाबी में लिखना चाहे, जिस भी लैंग्वेज में वो लिखना चाहे वो लिख सकता है अगर उसके दिमाग में चीजें समझ आ गई तो। अब आपको पता है कि भारत की राजधानी क्या है, दिल्ली या फिर नई दिल्ली। भारत की राजधानी क्या है, नई दिल्ली। आपको समझ आ गई, आप इसको किसी भी लैंग्वेज में लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपको एक्सप्रेस करना है, आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो। तो थोड़ा सा अपने तैयारी या पढ़ने के तरीकों को बदलो। Which company will develop electric vehicles with BMW motorcycle brand in India? तो कौन सी कंपनी भारत में BMW के मोटरसाइकिल ब्रांड के साथ इलेक्ट्रिक वाहन विकसित करेगी? तो भाई टीवीएस मोटर कंपनी है, आपको पता है टीवीएस के बाइक पहले काफी जो है फ्रीक्वेंट देखने को मिल जाते थे, आजकल तो रोड पे टीवीएस के बाइक बहुत कम मिलते हैं, बहुत देखने को कम मिलते हैं, लेकिन अभी ये भी थोड़ा बहुत काम कर रहे हैं। Who is the head of advisory committee for leveraging regulatory and technology solutions set up by the Securities and Exchange Board of India? तो भारतीय प्रतिभूति और विनियमन बोर्ड, तो सेबी की बात यहाँ पर हो रही है, सेबी के बारे में आपको सारी चीजें पता है। भारतीय प्रतिभूति और विनियमन बोर्ड द्वारा स्थापित नियामक और प्रौद्योगिकी समाधान सलाहकार समिति के प्रमुख कौन है? कौन है यहाँ पर? Madhabi Puri Buch. Which company has announced the digital payment Utsav for 500 villages in India? तो किस कंपनी ने भारत में 500 गांवों के लिए डिजिटल भुगतान उत्सव की घोषणा की है? तो ये घोषणा किसने की है? WhatsApp ने। तो WhatsApp की पेरेंट कंपनी कौन सी है? WhatsApp की पेरेंट कंपनी कौन सी है? आप लोग WhatsApp यूज करते हैं, फेसबुक यूज करते हैं, इंस्टाग्राम यूज करते हैं, तो इनकी पेरेंट कंपनी का क्या नाम है? सिंपल सा क्वेश्चन बन सकता है, ऐसा नहीं है आप किसी भी क्वेश्चन को छोटा नहीं आंक सकते। Which company has signed a purchase agreement with Solar Energy Corporation of India to supply 4667 megawatt of green power? तो किस कंपनी ने 4667 मेगावाट हरित ऊर्जा की आपूर्ति के लिए भारतीय सौर ऊर्जा निगम के साथ एक खरीद समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो किस कंपनी ने किए हैं? Adani green energy, Adani green energy. अब यहाँ पर एक चीज आई है, भारतीय सौर ऊर्जा निगम, भारतीय सौर ऊर्जा निगम, solar energy corporation of India. अब ये शायद ये तो ना पूछा जाए कि अदानी है कि अंबानी है ग्रीन एनर्जी, लेकिन solar energy corporation of India इस कंपनी के बारे में पता होना चाहिए। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2011 के अंदर। और इन्होंने क्या है चार हजार छह सौ सतासठ मेगावाट जो है ग्रीन एनर्जी का एक एग्रीमेंट किया। तो इस कंपनी के बारे में solar energy, solar energy corporation of India, इसके बारे में पता होना चाहिए। और ये क्वेश्चन भी याद कर लो।
Which organisation has approved a dollar एक सौ बारह million loan to strengthen skills education and training through the establishment of Assam skill university? तो किस संगठन ने असम कौशल विश्वविद्यालय की स्थापना के माध्यम से कौशल शिक्षा और प्रशिक्षण को मजबूत करने के लिए 112 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? ये क्वेश्चन आज की ही वीडियो में मैं पहले ही करवा चुका हूं, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा सा बदल दिया गया है, क्वेश्चन को दूसरे तरीके से यहाँ पर लिख दिया गया है, तो आपको इसका आंसर देना है और आप लोग जो है ट्वेंटी क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो, ए बी सी या फिर डी। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख देना, इससे मुझे ये भी समझ आ जाएगा कि कितने बच्चे वीडियो को ध्यान से देख रहे हैं, कितने बच्चों को समझ है। मतलब अगर क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज हो जाए तो क्या लोग, क्या आप लोग इसका आंसर करने में सक्षम हैं या फिर नहीं है, तो वो भी हमें पता चल जाएगा। इसके अलावा ये सारी चीजें अवेलेबल हैं, आप लोगों को किसी भी चीज की नीड हो, कोई भी हेल्प चाहिए हो। स्टूडेंट्स, काफी स्टूडेंट्स के डाउट आ रहे थे कि सर क्या मुझे हिस्ट्री मेरी वीक है तो क्या मुझे हिस्ट्री के notes मिल जाएंगे? हाँ बच्चों, आपको ओनली हिस्ट्री वीक है तो आप लोग ओनली हिस्ट्री के notes ले सकते हैं। English Medium, Hindi Medium, जो भी आपका मीडियम है, हिंदी, इंग्लिश और पंजाबी, तीन मीडियम अवेलेबल हैं हमारे पास। तो आप लोग तीनों में से किसी भी मीडियम में कोई भी चीज लेना चाहो ले सकते हो। सब्जेक्ट वाइज लेना चाहो तो एक सब्जेक्ट के notes ले सकते हो, पूरे पैकेज लेना चाहो तो पूरा पैकेज ले सकते हो। तो WhatsApp पे मैसेज करके सारी डिटेल आप लोग ले सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से जाके आप सारी चीजें खुद से पहले चेक कर सकते हैं, उसके बाद हमें मैसेज करना चाहें तो कर सकते हैं। Thank you so much, take care, bye bye, God bless you all. आपका दिन शुभ रहे। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट जरूर कर देना कि वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।